नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव पांडे आपके अपने ऑनलाइन संस्था target_with_alok में आपका स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे और त्योहार को अच्छे से मना रहे होंगे। ठीक है, जैसा कि वादा था कि तीन दिन बाद फिर मुलाकात होगी। ठीक है, हाँ मुझे पता है कि कल होली है तो हो सकता है बहुत लोग <laughs> आज ही से होली में मस्त हो, पर जब भी समय मिलेगा देख लीजिएगा। और एक चीज़ और दो, जैसे मैं देख रहा हूँ कि जैसे आ, मैंने कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक या पर्टिकुलर एग्जाम नहीं उठाया है। मैंने ये आपसे पहले से बहुत लोग पर्सनली भी मुझसे पूछ रहे हैं, बैचेस में भी पूछ रहे हैं, कमेंट्स में भी पूछ रहे हैं, तो मैं उनसे कहता हूँ दोस्त मैं बेसिक टू एडवांस कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि कोई भी एग्जाम हो उसको उस स्तर तक ले जाना है। मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं, जो एलटी की तैयारी कर रहे होंगे, टीजीटी पीजीटी की कर रहे होंगे, इवन आईएएस पीसीएस कर रहे होंगे, वो समझ रहे हैं कि किस कैसे मतलब सर किस वे में पढ़ा रहे हैं। बेसिक टू एडवांस करने जैसे कुछ पोर्शन नहीं आते हैं, वो टेट में नहीं आएँगे या आपके उसमें नहीं आएँगे, क्या कहते हैं सुपर टेट में नहीं आएँगे, लेकिन सी टेट में आते हैं। ठीक है, कुछ पोर्शन है जो आपके हो सकता है वीडियो में ना आते हो, लेखपाल में ना आते हो, लेकिन पीसीएस में आते हैं। तो चीजों को अगर आपको जरूरी नहीं है तो मत देखिएगा, मैं भी कह रहा हूं क्योंकि बैच में सब लोग पूछते हैं पर्सनली, पर जब टाइम मिले तब देख लीजिएगा। ज्ञान हर जगह से मिलना चाहिए। जैसे आप लोग कहते हैं कि सर आप कुछ, आपसे कुछ भी पूछते हैं, कोई भी चीज पूछते हैं तो आप बताते हैं, तो रीजन है हर चीज पढ़ना चाहिए। हाँ मैं मानता हूं कि इस समय आपके पास समय नहीं होगा, आप तमाम प्रकार की तैयारियाँ कर रहे हैं, बाद में देख लीजिएगा। ठीक है, उसके साथ साथ सबसे बड़ी चीज तो होली की तैयारी हो रही है, सब लोग बढ़िया गुजिया उजिया आप बन गया है कि अभी बनाना है रात में? कल रंग का त्योहार है। मैं आशा करता हूं कि मतलब जैसे आप इतने अच्छे रंग शरीर में लगाने के बाद हम खूबसूरत दिखते हैं, उसी प्रकार ये सारे ऐसी प्रकार के रंग, भोले बाबा से दुआ करता हूँ इस प्रकार का रंग आपके जीवन में हमेशा बरकरार रहे, आपका जीवन हमेशा रंगीन रहे, रंगीला ना रहे, रंगीन रहे, और जो भी आपकी मनोकामना हो वो पूरी हो। आज की होली से अच्छी अगली होली हो। ठीक है, त्योहार है, हमें त्योहार को मनाना चाहिए और हमेशा त्योहार के प्रति हमें ईमानदार रहना चाहिए, तभी हम अपनी संस्कृति को, अपने धर्म को, अपने देश को आगे ले जा सकते हैं, मेरा ये मानना है। खैर, तो आज जिस टॉपिक की हम शुरुआत करेंगे वो ज्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, हो सकता है क्लास ज्यादा लंबी ना हो, क्योंकि हड़प्पा को अगर मैं यहाँ पर स्टार्ट कर दूँगा तो फिर वो समझने में दिक्कत होगी। अगली दो क्लासेस में जो है मैं हड़प्पा को स्टार्ट कर दूँगा, या जो भी होगा आज ही कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। पाषाण काल हुआ तो पाषाण काल में हमने तीन फेज पढ़ा, ठीक है, जिसमें पूरा पाषाण पढ़ा, मध्य पाषाण पढ़े और नव पाषाण पढ़े। धीरे धीरे हमने देखा कि कैसे लोगों में सुधार हो रहा है, कैसे लोग पहले आखेटक जीवन व्यतीत करते थे, फिर स्थायी जीवन व्यतीत करना स्टार्ट किए, लोग धीरे धीरे मकान बनाना स्टार्ट किए, कृषि की शुरुआत। देखिए कृषि सबसे बड़ा कारण है किसी के जीवन को स्थायित्व करना।
कृषि जो है ये सबसे बड़ा कारण है किसी के जीवन को स्थायित्व करना। और एक चीज और दोस्त मैं आपको बताता हूं, मनुष्य अपने जीवन में निराश तब होता है जब वो सोचता बहुत ज्यादा है। आप सोचना बंद कर दीजिए, हताश नहीं होंगे। लोग क्या कहते हैं क्या नहीं कहते उससे मतलब नहीं, लोगों से हम नहीं है, हमसे लोग हैं। झुका हुआ सिर का मतलब यह नहीं होता है कि हमारी पराजय हुई है, झुके हुए सिर का मतलब यह भी होता है कि हम आपका सम्मान कर रहे हैं। तो कभी भी हरास मतलब हरास, निराश कुछ मत होइए। हमको देखिए, बाकी सर को देखिए, मस्त मौला रहते हैं, कोई टेंशन नहीं। आपके दिमाग में बहुत चीजें चल रही होंगी, अरे सर ऐसा नहीं, आप लोग ये है वो नहीं, क्या करेंगे टेंशन लेके। उस वक्त को हम नष्ट कर देते हैं जिस वक्त को हम बुरा सोचते हैं। लाइफ है, एंजॉय करना चाहिए। बुरा समय एंजॉय करेंगे यार, समय ही तो है, चलेगा चलेगा चलता जाएगा। समय मेरे लिए नहीं रुकेगा तो मैं फिर समय के लिए अपने समय को क्यों बर्बाद करूं, मैं एंजॉय करूं उसको। तो लाइफ में खुश रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, जो जीवन में करना है करिए। जीवन आपका है, सुनना ही आपको पड़ेगा, चाहे वो बुराई हो या अच्छाई हो, आप ही को सुनना पड़ेगा। आप ही के फैसले आपको आगे ले जा सकते हैं। बाकी भारत स्वतंत्र है। चलिए, तो क्या हुआ, पाषाण काल के बाद एक टॉपिक आता है ताम्र पाषाण काल। छोटा सा टॉपिक है। ताम्र पाषाण काल की खास बात क्या है कि आप इसको इंग्लिश में चैलोलिथिक एज कहते हैं, ठीक है। तो जब ताम्र मतलब तांबा, पाषाण माने पत्थर, मतलब जब तांबा पाया जाने लगा, तांबे की खोज हुई, तो इसको हम ताम्र पाषाण काल के नाम से कह दिए। एक बहुत बड़ा दुविधा होता है लोगों के दिमाग में, बहुत बड़ी चीज होती है, वो मैं आपको आप क्लियर करता हूं कि जैसे हो सकता है इसको ताम्र युग भी कह के छोड़ देते, सामने पाषाण क्यों जोड़े, इसके पत्थर क्यों जोड़े? क्योंकि तांबे के साथ साथ इस समय पत्थरों का भी प्रयोग हो रहा था। तांबे के साथ साथ इस समय पत्थरों का भी प्रयोग हो रहा था। और सबसे बड़ी और सबसे खास बात क्या है, यहां बात समझिएगा कि इस समय भी किसी प्रकार का कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिला था। यही कारण है कि इस काल को हम ताम्रपाषाण काल कहते हैं। तांबा मिल गया, कहां से मिला? तो तांबा जो है वो सबसे पहले राजस्थान के खेतड़ी जिले में खोजा गया था। साक्ष्य नहीं बता रहा हूं, साक्ष्य तो आपके ये बिठूर जिले से मिला था। ये आपके जो कानपुर के आगे बिठूर जिला है, यहां पर तांबे के तीर और तांबे के बर्छे वगैरह मिले थे, ठीक है, या तीर जिसमें रखते हैं तांबे का तीर उर मिला था। लेकिन खोजा जो गया सबसे पहले वो राजस्थान के खेतड़ी जिले में खोजा गया। अब चूंकि राजस्थान के खेतड़ी जिले में तांबे की खोज हुई, इसीलिए इसको ताम्र पाषाण काल के नाम से हम जानते हैं।
धीरे धीरे क्या हुआ, लोगों में विकास होने लगा, तांबे के बर्तन बनाने लगे, तांबे की यूटेंसिल बनाने लगे, ठीक है। उसके साथ साथ तांबे का प्रयोग ये एक अधिक मात्रा में करने लगे। जब ये तांबे का प्रयोग अधिक मात्रा में करने लगे तो इसीलिए इसको ताम्रपाषाण काल कहे, और यही ताम्रपाषाण के बाद हड़प्पा सभ्यता का उदय होगा। आप ये सोच रहे होंगे कि सर ये क्यों कहे कि ताम्रपाषाण से हड़प्पा सभ्यता का उदय होता है। रीजन क्या है कि हड़प्पा सभ्यता एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। कांसा जो कि एक मिश्रित धातु है, जिसको इंग्लिश में अलॉय कहते हैं। साइंस में सर आपको बताएंगे जब पढ़ाएंगे केमिस्ट्री। तो कांसा दो धातुओं को मिलाकर बनता है, और इन दो धातुओं में जो सबसे महत्वपूर्ण धातु होती है उसे हम तांबा कहते हैं। बिना तांबा के कांसा नहीं बन सकता। यही कारण है कि ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ताम्रपाषाण में क्या हुआ, कई सारी संस्कृतियां पाई गई, जैसे आहार संस्कृति हो गया, कायथा संस्कृति हो गया, जोरवे संस्कृति हो गया, ठीक है। तो इसको याद करने का एक ट्रिक भी है। उसके साथ साथ क्या है, जैसे इस समय इनाम गांव एक बस्ती मिली जो कि ताम्रपाषाण कालीन बहुत बड़ी बस्ती थी। कहा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के पहले जो सबसे बड़ी बस्ती जो पाई गई वो इनाम गांव थी। मैं आपसे फिर से एक बात कहूंगा, जो कॉलम मैं आपको पढ़ा रहा हूं, सिर्फ इस कॉलम को अगर आप प्रिफर कर लेंगे, ठीक है, तो सवाल गलत नहीं होगा। जो हायर लेवल एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, जिसके सिलेबस में ये दोनों तीनों टॉपिक हैं। तो ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति को निम्न रूपों में भागा बांटा गया है। देखिए, जैसे है आहार संस्कृति, कायथा संस्कृति, ठीक है, मैं हट गया हूं, स्क्रीनशॉट आप लोग लेते हैं, ठीक, सौलदा संस्कृति, प्रभास संस्कृति, मालवा संस्कृति, रंगपुर संस्कृति, जोरवे संस्कृति। इनकी डेट को थोड़ा सा देखिए, इनकी जो डेट है, इनकी डेट मैं इसलिए आपको देखने को कह रहा हूं कि इसमें के कुछ स्थल हैं जो कि आपको हड़प्पा सभ्यता में ही मिलेंगे। जैसे एक डायलॉग है ना, मैं था, हूं और रहूंगा। हड़प्पा सभ्यता एक सभ्यता जरूर है, लेकिन कुछ ऐसी भी संस्कृतियां थीं, कुछ ऐसे भी स्थान थे जो हड़प्पा के पहले भी थे, हड़प्पा के दौरान भी थे, इवन हड़प्पा के बाद भी थे। अब अगर हम बात करें, क्या कहते हैं आपका, इसका हम बात कर लें मालवा संस्कृति का, तो भाई 2350 से 1750 तक है हड़प्पा, भाई मालवा भी उसमें आ जाएगा, ठीक है, सावलादा संस्कृति भी आ जाएगा, ठीक है, कायथा संस्कृति भी आ जाएगी। मतलब इन संस्कृतियां जो हैं, ये संस्कृतियां जो हैं, ये सब हड़प्पा सभ्यता में आती हैं, ठीक है। और यहां पर क्या हुआ कि जो आहार संस्कृति है, इसको हम तांबवती के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यहां पर सबसे ज्यादा तांबा पाया जाता था।
अब आप कहेंगे सर इसको हम याद कैसे करें? तो इसको हम याद ऐसे कर सकते हैं, आकाश, एक ट्रिक बता दे रहा हूं, आकाश, आकाश, ठीक। आकाश के बाद, तो आकाश के बाद अगर हम इसको ट्रिक बनाना चाहें, प्रमार्जो, प्रमार्जो, ठीक, आकाश प्रमार्जो। आप अगर ये लाइन याद रखेंगे तो भारत में जो ताम्रपाषाणकालीन संस्कृतियों का उदय हुआ है, भारत में जो ताम्रपाषाणकालीन संस्कृतियों का विकास हुआ है, आपको पता चल जाएगा। आ से आहार, का से कायथा, सा से सौदा, पा से प्रभास, मा से मालवा, रा से रंगपुर, जा से जोरबे। आकाश प्रमार्जो ट्रिक से आपको इनके क्रम याद हो जाएंगे, ठीक है। और ये कहां पर सिचुएटेड है ये आप देख रहे होंगे। अगर आहार संस्कृति की बात करें तो राजस्थान में है, इसको तांबवती के नाम से जानते हैं, क्योंकि सबसे पहले जो तांबा खोजा गया वो कहां खोजा गया, तो राजस्थान के खेतड़ी जिले में, ठीक। अगर यहां लिखना चाहें तो एक लाइन लिख लें कि सबसे पहले तांबा राजस्थान के खेतड़ी जिले में खोजा गया। तो सबसे पहले तांबा कहां पाया गया? राजस्थान के खेतड़ी जिले में, और सर्वाधिक मात्रा में यहां तांबा पाया गया, इसीलिए इसको हम तांबवती के नाम से जानते हैं। अगली है कायथा संस्कृति, ये चंबल नदी के पास है, ठीक, चंबल नदी घाटी के पास। सावल्दा संस्कृति है महाराष्ट्र में है, ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लोग इसको उतना क्रेडिट नहीं देते हैं। प्रभास संस्कृति जो है गुजरात के तटीय क्षेत्र पे है, ये भी उतना नहीं है। मालवा संस्कृति जो है ये नर्मदा नदी के पास है। रंगपुर गुजरात के तटीय, रंगपुर क्या कहते हैं, ये एक ऐसा स्थल है जो हड़प्पा के दौरान भी था कि यहाँ से उच्च कोटि की धान की भूसी भी पाई जाएगी, आगे आपको बताएंगे। जोरवे संस्कृति था जो कि दायमाबाद, ठीक है, दायमाबाद और इनाम गांव में था। तो जोरवे संस्कृति भी जो है एक बहुत अच्छी संस्कृति, बहुत बड़ी ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति थी, क्योंकि यहां से बड़ी बड़ी बस्तियां पाई गई, बड़ी बड़ी बस्तियों के बारे में यहां से जानकारी मिलती गई जोरवे संस्कृति से। अब अगर हम बात करें कि भैया ऐसा क्या चीज था जो ताम्रपाषाण काल के बारे में आप बता रहे हैं, तो देखिए यहां समझिए, ये देखिए, ये सब ताम्रपाषाण कालीन क्या है, चीजें हैं जो पाई गई हैं, ठीक। देख लीजिए अपने हिसाब से, तांबे का बना हुआ। समय समय की बात है, ठीक है, आदमी आजकल मॉडर्न हो गया है, ठीक, मॉडर्न बहुत अच्छे तरह से हो गया है, लेकिन हम फिर अपने उसी संस्कृति की तरफ जा रहे हैं। तांबे का लोटा ले ये जल छोड़ने के लिए, क्यों? तांबा प्योर होता है। लोग कहते हैं कि तांबे के जग में पानी रख के सुबह पीना चाहिए, कोई बीमारी नहीं होती है।
तो ये तांबा जो आज के डेट में हम इतनी इसको क्रेडिबिलिटी दे रहे हैं, ये भाई आई होगी। तो ये जो आई, ये ताम्रपाषाण से आई, ताम्र का ताम्र युग से आई। और ये सब जब चीजें खोजी गई, जब ये सब चीजें पाई गई, तो पता चला कि यार हम तो आज सीख रहे हैं, ये लोग तो पहले से ही इन वस्तुओं से परिचित थे। और तांबे का अगर पूछा गया कि तांबे का साक्ष्य सबसे पहले कहां मिला था, तो कानपुर के बिठूर क्षेत्र में सबसे पहले तांबे के तीर और ओरछे पाए गए थे, ठीक है। फिर धीरे धीरे खोजा जाने लगा, ताम्रपाषाणकालीन संस्कृतियां मिलती गईं, और जो ताम्रपाषाणकालीन संस्कृतियां मिलती गईं वो इस प्रकार मिली, वो यहाँ के आपके मैप में है। देखिए आहार संस्कृति, ठीक है, अभी कोई मत कहिएगा कि सर नहीं दिख रहा है, हम पहले बता दे रहे हैं, या तो रंग ज्यादा लगा लिए होंगे मुंह में या कल लगाएंगे। हमें तो गांव में हम लोग होलिया तो तीन दिन चार दिन पहले से ही होने लगता था, वो समय याद आता है। आलू आधा काट लेते थे, उसमें ओम लिख लेते थे, स्वास्तिक बनाते थे, कोई रंग वंग डुबा के पिठिया मारते थे दूसरे के। आजकल तो फैशनेबल हो गया है हर चीजें, त्योहार है, हम तो खूब मनाते हैं भाई, सीधी बात है, जीवन एक ही मिला है, जी लो जी भर के। मरने के बाद अगर भगवान से पूछा, भगवान के पास गए मरने के बाद, तो भगवान का कहा अरे यार हमसे बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया कि तुमको हम इंसान बना दिए, मच्छर बनाना था कि पट्ट से कोई मार देता तुमको। <laughs> तो यही रीजन है। यहां पर देखिए आहार संस्कृति है, ठीक, ये है आहार, जिसको, जिसका पुराना नाम था ताम्बवती। क्या नाम था? ताम्बवती। यह सवाल आपको पूछ सकता है कि निम्न में से हम किस संस्कृति को ताम्बवती के नाम से जानते हैं, तो हम आहार संस्कृति को किस नाम से जानते हैं? ताम्बवती। ठीक, उसके बाद है दायमाबाद, ये देखिए यहां दायमाबाद, ये है इनाम गांव, नेवासा है, ठीक है, चिराद है, ये सब कुछ ताम्रपाषाणकालीन क्या है, तो ताम्रपाषाणकालीन प्रमुख स्थल है। और खास, खास बात क्या है कि जो क्या कहते हैं, ये इनाम गांव की बात कर रहे हैं, यहां से ये इतना वैसे भी मतलब एक्चुअली अगर सच बोलूं तो ताम्रपाषाण से उतना सवाल आता नहीं है, ठीक है, संस्कृतियों से आता है जो मैंने ऑलरेडी आपको दिखा दिया है। इनाम गांव की बात करें तो यह ताम्रपाषाणकालीन, समझिएगा, ताम्रपाषाणकालीन सबसे बड़ी बस्ती है, ठीक। भाई अगर बस्ती मिलेगी नहीं, ठीक है, ईंटों के मकान मिलना चालू होंगे नहीं, ठीक, घरों को दुर्गीकृत करना चालू होगा नहीं, तो ये हड़प्पा सभ्यता का विकास कैसे होगा? हड़प्पा सभ्यता के विकास के लिए इन चीजों का मिलना स्टार्टिंग में बहुत ही आवश्यक है। कोई सभ्यता ऐसी चीज नहीं होती कि हम सो के उठे और सभ्यता बन गई, हम सो के उठे सभ्यता का विकास हो गया। उसकी शुरुआत होती है किसी किसी ने चीजों से।
अब भाई अगर मैं हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं तो हिस्ट्री कहीं ना कहीं से शुरुआत होगी ना, तभी तो हम आएंगे। तो हड़प्पा की शुरुआत के लिए यह बहुत जरूरी फेज था कि यहां से जब बस्तियां पाई गई बड़ी-बड़ी, तो मतलब लोग स्थायित्व जीवन के साथ-साथ सुरक्षित जीवन भी व्यतीत करना प्रारंभ कर दिए हैं। यही कारण है कि यहां से जब बस्ती मिली तो धीरे-धीरे हड़प्पा सभ्यता का क्या हुआ, उदय हुआ। ठीक, मैं आपका स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए। इसके बाद कॉलम है, कॉलम में आप देख लीजिए, उतना जरूरी है नहीं। ठीक है, ताम्र पाषाण काल उतना जरूरी है नहीं, मैं फिर से आपको बता दे रहा हूं। और मुझे पता है कि हो सकता है कि बहुत लोगों को चीजें बोर लगे, लेकिन जो एलटी का या इन तमाम चीजों की तैयारी कर रहे हैं, टीजीटी पीजीटी का, उन्हें पता है कि क्या चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूं। ये है आपके ताम्र पाषाण कालीन कुछ स्थल, ठीक है, जिसमें नौदा टोली है मध्य प्रदेश में, ठीक है। यहां पर चित्रित काले और लाल मृदभांड मिले हैं और कटाई और बुनाई के चरखे और तकलियां मिली हैं। मृदभांड, मिट्टी के बर्तन, जो पाषाण काल को, ताम्र पाषाण काल को, हड़प्पा सभ्यता को, वैदिक युग को, इनमें एक डिफरेंशिएशन क्रिएट करता है कि कैसे कैसे लोग मिट्टी के बर्तन का शुरू में प्रयोग करते थे, कैसे कैसे लोग फिर मिट्टी के बर्तन में डिजाइन काले रंग लाल रंग का प्रयोग करने लगे, फिर कैसे कैसे लोग उसे और सजाने लगे। ये उनके डेवलपमेंट को प्रूफ करता है मृदभांड। ठीक, अगला जो है वो है तांबवती, राजस्थान। अभी मैंने बताया आहार संस्कृति को कहते हैं। दायमाबाद महाराष्ट्र में है। ठीक है, अब यहां पर देखिए, यहां पर तांबे की चार प्रमुख वस्तुएं मिली हैं। कौन कौन सा? रथ चलाता हुआ मनुष्य, सांड, गैंडा, हाथी। क्यों ये चीजें पाई गई, मतलब क्या हुआ कि जब हड़प्पा सभ्यता में हम ट्रांसपोर्ट, अब एकदम हड़प्पा सभ्यता का बेस बन रहा है, जब हड़प्पा सभ्यता में हम ट्रांसपोर्टेशन की बात करेंगे, हड़प्पा सभ्यता में व्यापार की बात करेंगे, आयात निर्यात की बात करेंगे, तो हमको पहिया चाहिए बैलगाड़ी के लिए, रथ के लिए। ठीक, फिर वहां पर जानवरों के बारे में जब जानेंगे तो जानवरों के बारे में मिलना चाहिए। ठीक, शवाधान की बात करें तो शवाधान कहने का मतलब यह था कि मरने के बाद लोग कैसे क्रियाएं करते थे। ये लोग नदी की जल की पूजा करते थे, नदी और जल को ज्यादा महत्व देते थे। ठीक है, नदी और जल को ज्यादा महत्व देते थे। यही कारण है कि ये लोग जैसे कोई मरता था तो उसकी अस्थियों को लोटे में रखकर ये दफना देते थे घर के नीचे, ताकि हमारे जो पूर्वज हैं वो हमारे साथ बरकरार रहें, हमारे साथ आगे चलें। ठीक है, ये नदियों में अस्थियों को ले जाकर नहीं फेंकते थे, इस बात को याद रखिएगा। ठीक, अगला है इनाम गांव। ठीक है, यहां पर कच्ची मिट्टी के मकान व गोलाकार गड्ढों वाले मकान मिले। उसके साथ साथ आपको बताया ये सबसे बड़ी बस्ती भी है। ठीक है, नेवासा है। ठीक है, यहां पर पटसन का प्रथम साक्ष्य मिला है।
ठीक, पटसन का जो सबसे पहला साक्ष्य पाया गया है वो कहां से पाया गया है? नेवासा से। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्षेत्र हैं। ये मैं देखिए, जब हम इन चीजों को लिख के लाते हैं, पढ़ाते हैं, तो हम ऐसा तो है नहीं कि g.s एक ही बार पढ़ाना है मुझे। आगामी एक साल से दो साल के बीच में जो भी एग्जाम होंगे और अगर इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी सवाल आएगा तो वो इन्हीं चार्ट से आएगा। दो साल बाद होता है, दो साल बाद हो सकता है कि चार्ट से ये सब नाम हट के दूसरे नाम हम ऐड कर दें। हो सकता है कि हो सकता है आप एक बार पूछ लिया दोबारा ना पूछे, तो इसीलिए इसका स्क्रीनशॉट लेना ले लीजिए, ठीक है, फिर आराम से लिख लीजिएगा। होली है, छुट्टी है, कोई दिक्कत नहीं। पाषाण काल हो गया, ठीक, ताम्र पाषाण काल हो गया। इसके बाद लोग कहेंगे कि सर अब हड़प्पा सभ्यता की शुरुआत हो गई, मतलब ठीक, वेरी गुड, बैच है ना, बेसिक टू एडवांस, कुछ छोड़ना मतलब गुनाह है, ठीक है। पाषाण काल से जुड़ा हुआ मतलब या पाषाण शब्द से जुड़ा हुआ एक और काल आता है, हो सकता है बहुत लोग पहली बार सुन रहे हों। पाषाण काल से जुड़ा हुआ एक और काल आता है जिसको हम महापाषाण काल कहते हैं। अब आप कहेंगे सर ले नवा ड्रामा आए, कल होली है, आप आज से बंडल आ रहे हैं। यस दोस्तों, एक हजार ईसा पूर्व के आसपास दक्षिण भारत में महापाषाण काल नाम की चीजें पाई गई। मतलब जो मृत शरीर होते थे उसको बड़े-बड़े पत्थरों से चारों तरफ से घेर कर ऊपर से ढक देते थे, तो वहां से जो कब्रें पाई गई हैं वो बड़े-बड़े पत्थरों में उसमें लाश को दफन किया गया है दक्षिण भारत में, कर्नाटक में, केरल में। यही रीजन है कि उसको हम महापाषाण काल के नाम से भी जानते हैं। वो अवध के भी क्षेत्र में पाया गया है, पूर्वी भारत, उत्तरी भारत में भी पाया गया है, पूर्वी भारत में पाया गया है, लेकिन इसका जो ज्यादा जो इसके साक्ष्य मिले हैं महापाषाण काल के, वो कब मिले हैं? तो वो मिले हैं दक्षिण भारत के केरल और कर्नाटक से। तो एक छोटा सा लाइन नोट करके लिख लीजिए मेरी तरफ से, जब पढ़ रहे हैं तो पूरा इतिहास पढ़िए, छोड़ छोड़ के पढ़ने से कोई मतलब नहीं है, लेकिन हाँ उतना ही पढ़िए जितना इंपॉर्टेंट है। लगभग एक हजार ईसा पूर्व में दक्षिण भारत में एक समय पाया गया जिसे महापाषाण काल के नाम से जानते हैं। ठीक, इसे महापाषाण काल नाम इसलिए दिया गया क्योंकि यहां लिखते चलिए साथ में, बड़े-बड़े पत्थरों की कब्रें पाई गई हैं। क्लियर? ये रहा अब आपका पूरा पाषाण काल। पूरा का पूरा जो पाषाण काल रहा वो यहां पर जाकर क्या होता है, अब समाप्त होता है। अब इसके बाद जिस टॉपिक की हम शुरुआत करेंगे, जो कि देखा जाए एक हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, सभी एग्जामों के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और उस टॉपिक का नाम है हड़प्पा सभ्यता। आपको हम थोड़ा सा बेसिक नॉलेज दे देते हैं, आज हम आप पे खुद आज बर्डन नहीं करेंगे, मुझे पता है, ठीक है, कि आप लोगों का दिमाग अभी कहीं और चल रहा होगा, ठीक, मतलब कहीं और चलने का मतलब है कि अरे होली में चल रहा होगा और कहाँ चलेगा, ठीक, तो इसीलिए मैं आज आप लोगों को ज़्यादा बर्डन नहीं दूंगा, मैं आपको थोड़ा बहुत तो बता ही दूं, ठीक है, क्योंकि कुछ तो बहुत सीरियस विद्यार्थी होते हैं, बहुत सीरियस विद्यार्थी कुछ इस प्रकार होते हैं कि बुरा मत मानिएगा, होली है, ठीक है, उस साल भर ना पढ़िए, लेकिन त्योहार के दिन वो जरूर पढ़ेंगे। अरे नहीं, हम मम्मी हम पढ़ने दीजिए ना, मैं समय वेस्ट हो रहा है। भाई जब साल भर में तुम एक तल्ला नहीं बना पाए तो तीन दिन में कौन सी सल्तनत ढह जाएगी। तो कुछ लोग सीरियस स्टूडेंट भी होते हैं, कुछ लोग कमेंट करेंगे सर आप, आप तो अपने चक्कर में छोटा सा क्लास दे दिए सर, हम अब हमको पढ़ना था, त्योहार हम बाद में मना लेंगे, बाद में रहो या ना रहो, या मैं रहूं ना रहूं, <laughs> दोनों चीजें हो सकती हैं। आपको एक चीज और बताएंगे नेक्स्ट क्लास में, जब आप लोग पढ़ने के लिए जो परेशान रहते हो कि सर हम पढ़े कैसे, तैयारी कैसे करें, पढ़ना क्या है क्या नहीं है, मैं आपको एक सिस्टमेटिक तरीका बताऊंगा, ट्रिक बताऊंगा, समय का मैनेजमेंट। दस मिनट लग, पाँच छः मिनट लूंगा समय का, बिकॉज ये क्लास ये नहीं है कि आपको पढ़ा के छपवा देना, नहीं, ये क्लास है जो आपके व्यक्तित्व को, आपके दिमाग को, आपके विचार को, आपके शरीर को, आपके बोलने के तरीके को और आपके ज्ञान को बदलने के लिए है।
ठीक है, और मैं बार-बार कहूंगा कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा ताकि उन जो बैच में हमारे दोस्त हैं वो तो ठीक है, उन लोगों तक भी पहुंचे, उन लोगों तक भी पहुंचे कि जो अभी जीडीसी का पेपर दिए होंगे, जो अभी L I C, ओ, सॉरी, जी आई सी, जो लेक्चरार का जो मेंस चल रहा है, जी आई सी, वो, वो प्रवक्ता वाला, उसका दिए होंगे, या जो अभी हायर का इंटरव्यू देने जाएंगे, उन तक भी ये चीजें पहुंचे कि हाँ ये चीजें हमें पढ़नी चाहिए, ये चीजें यहीं से आती हैं। तो आइए, हड़प्पा सभ्यता ये एक ऐसी सभ्यता है जिसके के डेट को लेकर बहुत ही ज्यादा विवाद रहा। एग्जैक्ट पढ़ना है, ठीक है। डेट को लेकर बहुत ज्यादा विवाद कहने का मतलब क्या था? कोई कहता है कि इसकी शुरुआत 2500 से 1500 तक हुई, कोई कहता है इसकी शुरुआत 3000 से लेकर 1800 तक हुआ। कई सारे लोगों ने अपने कई सारे मत दिए, कई सारे डेट दिए, लेकिन सर्वाधिक जिस डेट पर मान्यता दी गई, कमीशन जिसको हमारा आंसर मानता है सर्वाधिक जिस डेट पर, वो डेट है 2350 से 1750 ईसा पूर्व के बीच। ठीक, कभी भी आपसे पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता की तिथि कब से कब निर्धारित की गई, तो 2350 ईसा पूर्व से, 2350 से 1750 ईसा पूर्व तक। कई लोग मुझे, कई लोग मतलब, कभी कभार मुझे इतना ज्यादा दया आती है, हंसी नहीं, कई लोग कहते हैं कि सर हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं क्या? हाँ, गौरव पांडे को ही अंतरिक्ष पांडे कहते हैं। हुआ क्या था, पहले ये आपका एकदम डाउट क्लियर करता हूं। पुरानी किताबें आप देखेंगे तो पुरानी किताबों में इस चैप्टर का नाम मिलता है सिंधु घाटी सभ्यता, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन। पुरानी किताबें मिलता है सिंधु घाटी सभ्यता, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन। नई किताबें जो आप देख रहे होंगे, जो नई किताबें लेते हैं, उसमें इस चैप्टर का नाम मिलता है हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पन सिविलाइजेशन। रीजन क्या था समझिएगा, जब हड़प्पा सभ्यता की खुदाई हुई, ऐसा तो था नहीं कि, कि रातों रात पूरा उखाड़ ले गए, ठीक, धीरे धीरे खुदाई हुई, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि किसी के खेतवा में मटर चुराना रहता है तो एक के दिन में कुल मटर नहीं उखाड़ लेते हैं, आज चार पौधा, कल दस पौधा, परसों बीस पौधा, ऐसे करते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के स्थल जब खोजे जाने लगे, जैसे अभी तक लगभग चौदह हजार से ज्यादा स्थल खोजे गए हैं, लेकिन किताबें ग्यारह हजार ही लिखती हैं। मैं आपको एकदम रिसेंट अपडेट बताता हूं कि लगभग चौदह हजार से ज्यादा हड़प्पा सभ्यता स्थल खोजे गए हैं। तो जब क्या है कि शुरू में जब ये स्थल पाए जा रहे थे तो सर्वाधिक इसके स्थल सिंधु नदी के किनारे मिल रहे थे, सिंधु नदी किनारे। तो इसीलिए जॉन मार्शल साहब ने इसका नाम रख दिया सिंधु घाटी सभ्यता। मेरी बात समझिएगा। अब जैसे मान लीजिए कि आ, कोई गाँव है, हुँ? एक नदी है, इसे मान लीजिए कि हमारा गाँव मतलब गोमती नदी किनारे है, हुँ? हमारे गाँव में गोमती, हमारा हमारे शहर में गोमती नदी पड़ता है। तो देखा गया कि जब भाई कोई लभुआ जा रहा है तो भी गोमती नदी, कोई कादीपुर जा रहा है तो भी गोमती नदी, कोई सुल्तानपुर जा रहा है तो भी गोमती नदी, कोई शंभूगंज जा रहा है तो भी गोमती नदी। तो लोग क्या कहेंगे, ये शहर गोमती नदी किनारे बसा हुआ है। पर जब लोग थोड़ा और आगे निकलेंगे, देखेंगे अरे नहीं यार, इसी तरह के और भी शहर हैं जो गंगा नदी के किनारे हैं, जो यमुना नदी के किनारे हैं, पर शुरुआत वहीं से हुई थी। तो चूँकि जब जॉन मार्शल, सॉरी, हाँ सॉरी, जॉन मार्शल के समय क्या हुआ कि जब सर्वाधिक सभ्यताएँ खोजी जा रही थी तो वो सिंधु नदी के किनारे मिलती गई, और जब वो सिंधु नदी के किनारे मिलती गई तो उन्होंने कहा कि यार इसका नाम हम सिंधु घाटी सभ्यता रख दे रहे हैं। ठीक, समय बीतता गया, धीरे धीरे भारत से अंग्रेज चले गए 1948 में, तब भी इसके उत्खनन उत्खनन का कार्य जो है वो चलता रहा। तो देखा गया कि जब भारत में ये स्थल खोजे जा रहे हैं तो ये सिंधु नदी के किनारे नहीं, सरस्वती नदी के किनारे मिल रहे हैं। आगे सिंधु नदी भारत से जाती नहीं जाती आप जानते हैं, मैं कहना नहीं चाहता हूँ कि जाती है कि नहीं जाती, आप जानते हैं। फिर और भी सभ्यताएँ खोजी जा रही थी, वो सरस्वती नदी किनारे मिलती चली गई। कहा जाता है कि जैसे 578 सभ्यताएँ सिंधु नदी किनारे मिली हैं और लगभग 11,000 सभ्यताएँ सरस्वती की नदी या उसके सहायक नदी के किनारे मिली। तो डीपी अग्रवाल साहब थे, तो उन्होंने कहा कि इसका नाम सरस्वती घाटी सभ्यता रख दिया जाए। भाई हाँ सही बात है ना कि जब सिंधु नदी किनारे मिला तो जॉन मार्शल साहब ने कहा कि इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता है, अब ये सरस्वती नदी किनारे मिल रही है तो इसका नाम सरस्वती घाटी सभ्यता रख दें। उन्नीस सौ अड़सठ के आसपास फिर लोग एकदम खिचखिच हो गए। लोगों ने कहा यार हटाओ, ना सिंधु घाटी सभ्यता रखो ना सरस्वती घाटी सभ्यता रखो, सबसे पहले जिस स्थल को खोजा गया उसी स्थल के नाम पर इस चैप्टर का नाम रख दीजिए। बिल्कुल सही भाई, हो सकता है कि आगे और सभ्यताएँ खोजी जाए तो सतलज नदी किनारे मिल जाए, गंगा नदी किनारे मिल जाए, ऐसे भी हो सकता है। तो यही कारण है कि उन्नीस सौ अड़सठ में डीपी अग्रवाल की बातों को मानते हुए इस चैप्टर के नाम को बदला गया। जब उन्होंने कहा कि सरस्वती नदी के किनारे काफी सभ्यताएँ हैं, तो फिर आधुनिक इतिहासकार जो आए उन्होंने कहा कि सबसे पहले जहाँ खोज हुई है, सबसे पहले जहाँ खुदाई हुई है, उसी के नाम पर हम इस चैप्टर का नाम रख देंगे, और उसी के नाम पर इस चैप्टर का नाम क्या पड़ गया, हड़प्पा सभ्यता। तो कंफ्यूज मत होइएगा, हड़प्पा सभ्यता भी वही है जो सिंधु घाटी सभ्यता है।
समझ में आया? अब सबसे बड़ा सवाल यहां पर आते हैं। ये जो वर्ड आप देख रहे हैं, ये ये वर्ड, वर्ड नहीं बोल रहा हूं, वर्ड बोल रहा हूं। ये देखने में और बोलने में बड़ा आसान होता है, पर हमें पता नहीं है कि हमारी सभ्यता क्या है। मैं 70% इस बात का दावा कर सकता हूं कि यहां पर 70% पढ़ने वाले लोगों को नहीं पता होगा कि मेरी सभ्यता क्या है, मेरी संस्कृति क्या है। 70% लोगों की बात कह रहा हूं मैं, 70%। ठीक है। सभ्यता, भारत के इतिहास के दो ही चैप्टर के आगे सभ्यता लिखा मिला है। ध्यान से सुनिए, खड़ा होकर यहां बोलता हूं, इसका मतलब बहुत लोग कुछ भी सोचते हो, ठीक है, लेकिन आपके मेरे पास मतलब वैसा नहीं कह रहा हूं, एक हर चीज एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है। भारत के इतिहास की किताब जब आप उठाएंगे तो आपको दो ही चैप्टर के आगे सभ्यता मिलेगा, एक हड़प्पा सभ्यता, एक उत्तर वैदिक सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता के पहले और उत्तर वैदिक सभ्यता के बाद जितने भी टाइम पीरियड मिलेंगे सबके आगे काल लिखा रहेगा या वंश लिखा रहेगा। जैसे ताम्रपाषाण काल, पाषाण काल, मौर्य वंश, ठीक है, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, गुप्त वंश, मौर्योत्तर काल, मध्यकाल, आधुनिक काल। सभ्यता क्यों नहीं लिख दिए भाई? क्योंकि भारत के इतिहास में जो आखिरी सभ्यता का विकास हुआ है वो उत्तर वैदिक सभ्यता है। सभ्यता लिख सकते थे लेकिन उन्होंने काल या वंश लिख दिया, सभ्यता लिखा नहीं। तो सभ्यता और संस्कृति में डिफरेंस क्या होता है, यह सबसे बड़ा मुद्दा है। जैसे मान लीजिए ये गोला है इतना बड़ा, ये सभ्यता है, और इसी में छोटे छोटे गोले हैं, ठीक, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन नहीं पढ़ा रहा हूं, ये सब संस्कृति है। क्या है? संस्कृति। जब कहीं की संस्कृति काफी समय तक, अब आप देख रहे होंगे हड़प्पा सभ्यता को, क्यों सभ्यता का स्थायी जीवन का प्रमाण, इसीलिए मैं पाषाण काल पढ़ाया। स्थायी जीवन का प्रमाण नौ पाषाण से मिलना चालू हो गया, ठीक। पशुपालन के प्रमाण मध्य पाषाण से चालू हो गए, बस्तियां, घर, मकान, तमाम चीजें मिलना ताम्र पाषाण से चालू हो गया, शुरुआत नौ पाषाण से ही हो गई थी। वो उसी धीरे धीरे वहीं डेवलप करके वहीं पर अपनी चीजों को स्थायित्व कर रहे थे। तो संस्कृति एक ऐसी चीज है जो काफी लंबे समय तक अगर एक स्थान पर रहती है और स्थान पर रहने के बाद वो एक दृढ़ अवस्था ले लेती है, एक ठोस अवस्था ले लेती है, एक मजबूत अवस्था ले लेती है, तो वो किसमें परिवर्तित हो जाती है? तो वो परिवर्तित हो जाती है सभ्यता में।
पर संस्कृति के नष्ट होने से सभ्यता का विनाश नहीं होता है, परंतु सभ्यता के विनाश होने से संपूर्ण संस्कृति का क्या हो जाता है, या उस संपूर्ण एरिया का क्या हो जाता है, विनाश हो जाता है। जैसे मैं बीटेक किया हूँ, लेकिन मैं लगातार इतिहास पढ़ा रहा हूँ तो सब कहेंगे सर इतिहास के टीचर है, पर इतिहास के टीचर बनने से मेरे बीटेक का नॉलेज नष्ट नहीं हुआ है। इतिहास के टीचर बनने से मैं अगर कोई और एग्जाम देता हूँ सिविल का, तो मुझे ज्योग्राफी या पॉलिटी मेरे नष्ट नहीं हुए हैं, पर मैं इतिहास जो है वो मेरे शरीर में एक दृढ़ अवस्था ले ली, इसलिए मैं इतिहास का टीचर हूँ। लेकिन इतिहास पॉलिटी के नष्ट होने से या मेरे बीटेक के सब्जेक्ट के नष्ट होने से मेरा इतिहास नष्ट नहीं होगा, लेकिन मेरा इतिहास नष्ट होने से मेरा कैरियर नष्ट हो जाएगा, क्योंकि लोग मुझे उस पोर्शन से पहचानते हैं। उसी हिसाब से है कि संस्कृति जब एक समय तक कहीं रहती है और ये बहुत मजबूत अवस्था ले लेती है तो वो सभ्यता में परिवर्तित हो जाती है। संस्कृति के विनाश से सभ्यता पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन सभ्यता के विनाश से पूरी की पूरी संस्कृति क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। समझ में आया? आशा करता हूँ सबको क्लियर हुआ होगा। ज्ञान वो नहीं होता है जो हम किताब पढ़ के रट के लेके दूसरे को बोल दें। ज्ञान वो होता है जो हमारे दिमाग की उपज से हमें ही प्रूफ करता है क्या ये सही है। दुनिया में दो ही सवाल हैं, क्या और क्यों। हम उसके अलावा फालतुओं के सवाल के पीछे भागते हैं। जिस दिन आप अपने दिमाग से, अपने सोच से ये सोचना स्टार्ट कर देंगे, अच्छा ऐसा लिखा है, क्यों लिखा है, क्या लिखा हुआ है यार, ऐसा क्यों लिखा है, जिस दिन आप उस चीजों पे शोध करना स्टार्ट कर देंगे उस दिन आपका जीवन, आपका व्यक्तित्व, आपका नेचर सब अलग हो जाएगा दूसरों से, सब अलग। मेरा एक फ्रेंड है मर्चेंट नेवी में, वो भी आया है चौदह तारीख को, ठीक है, मतलब निखिल पांडे नाम है, वो मर्चेंट नेवी में है, तो भाई एक साल के लिए गया था, वो तमाम देश से टहल लिया, यूक्रेन फ्यूक्रेन सब। कहा कि यार यूक्रेन में जब अभी एक महीना पहले ही था मैं लड़ाई होने के डेढ़ महीना पहले, कहा यार पता है हम लोग, हम लोग वहाँ भी क्या कहते हैं, वहाँ के लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश वालों को, भारत तो छोड़ दीजिए, भारत तो नेशनल लेवल की बात कर रहा है, कर रहा हूं, कैसे बोल रहा था, नेशनल लेवल की बात कर रहा हूँ, लेकिन उत्तर प्रदेश वालों को भी वहाँ लोग जानते हैं कि भाई ये उत्तर प्रदेश के एयरपोर्ट पे हमारी इंडियन वाली जाँच अलग से होती है, Indian, oh you Indian, go that side, भाई वो ऐसा बता रहा था मुझे, ठीक है। तो उसका मतलब ये नहीं था बताने का कि लोग हमसे डरते हैं, या हम अपने आप को बदनाम कर रखे हैं, ये तो फैक्ट है कर रखे हैं। यहाँ पर यह है, हमारे ज्ञान की प्रशंसा आज आप किसी भी देशों में जाइए, हम भारतीय ही हैं जो उसे ऊंची ऊंची पदों पर हैं। तो उस ज्ञान के विकास से हम लोगों के व्यक्तित्व को बदल सकते हैं कि जो आप मेरे बारे में सोच रहे हैं वैसे नहीं है, मेरे हमारे पास बहुत नॉलेज है। If you come India and you wore a kurta pyjama, then doesn't means you know our culture, you doesn't means you know who I am, you don't come to know what is our civilization. ये सिर्फ हम जानते हैं और हम अपने साथ साथ आ तुम्हारी भी जानते हैं विदेशी कि तुम्हारी संस्कृति क्या है। तो सभ्यता और संस्कृति का यही क्या है डिफरेंस। ठीक, तो चलिए आज की क्लास में इतना ही रहने देते हैं। बढ़िया सा कल त्योहार है, आप लोग त्योहार एंजॉय करिए। ठीक है, सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। आशा करता हूं कि इस पावन पर्व पर भगवान आपके जीवन में ऐसे रंग बिरंगे जीवन देता रहे। ठीक है, आप सबकी नौकरी लगे, पढ़िए। होली के बाद वाली क्लास में मुलाकात होगी तो हड़प्पा सभ्यता के हम विकास की बात करेंगे, फिर उसके महत्वपूर्ण चीजों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद महत्वपूर्ण स्थलों पर चर्चा करेंगे। ठीक, चलिए मिलते हैं फिर, तब तक के लिए सेहत का ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। एक बार फिर से होली की हार्दिक शुभकामनाएं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। सभी को धन्यवाद, सब ख्याल रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने favourite institute target with Alok online classes में। आज हम लोग एक नए टॉपिक पे चर्चा करेंगे। मैंने कई बार किया है लेकिन फिर से करेंगे और उसमें फिर से कुछ अच्छी चीजों को लेकर आएंगे, इसलिए कि जिस प्रकार हम लोग g.s के इस फाउंडेशन को ले आए हैं, g.s के इस पैटर्न को लेकर आए हैं, हमने पहले ही सोचा है ये किसके लिए सही हो, तो भैया सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए, वो कहीं से पूछा जाए, चाहे वो आपका वनडे से लेकर हायर तक के कोई भी एग्जाम हो, वो अगर जब भी पूछा जाए तो इस g.s के माध्यम से आप उसे कवर कर लें। इस प्रकार के g.s का जो हम लोग कोर्स लेकर चले हैं, हमारी कोचिंग परिवार ने आपके लिए सोचा है। इस इंस्टीट्यूट के माध्यम से हम यही कहेंगे कि आपको इतना बेस्ट दे रहे हैं जिससे आपको दोबारा इसको पढ़ने की नीड ना पड़े, इतने बढ़िया तरीके से आप इसको लेके चल सकते हैं। अब उसी कड़ी में जैसा हम लोगों को सारे टॉपिक चल रहे हैं, उस कड़ी में आज अगर हम लोग जिक्र करेंगे प्रस्तावना की। क्यों?
क्योंकि हमने देख लिया भैया ब्रिटिशर 1600 में आए, फिर संविधान बना। संविधान क्या है, संविधान बनाने के लिए किसकी नीड पड़ी, तो हमने आपने पढ़ा संविधान सभा की। और संविधान सभा की जब नीड पड़ी तो वो संविधान सभा किस पर आधारित था, हमने आपने पढ़ लिया कैबिनेट मिशन 1946 पे। फिर कैबिनेट मिशन 1946 के बाद हमने जब संविधान सभा पढ़ा, संविधान सभा ने अपने संविधान सभा अपने समस्त सदस्यों के माध्यम से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मर्पित किया तो वही प्रस्तावना बन रहा है। उसी प्रस्तावना पर हम लोग चर्चा करेंगे। प्रस्तावना, इसको उद्देशिका भी कहते हैं, इसको आमुख भी कहते हैं, इसको प्रिएम्बल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रिएम्बल भी कहते हैं। इसका मतलब हमें क्या पढ़ना है, कहा जाता है भैया प्रस्तावना। आप कहते हैं कि एग्जैक्ट आप प्रस्तावना में कहना क्या चाह रही हैं। हमने आपको बताया प्रस्तावना का मतलब होता है परिचय देना। चूंकि सिंपल तथ्य या सिंपल बुक या सिंपल किसी व्यक्ति का परिचय नहीं है, ये पूर्ण संपूर्ण देश को चलाने के लिए एक सर्वोच्च संस्था है, एक सर्वोच्च नीति नियम है, उसका परिचय है, उसका इंट्रोडक्शन है, इसलिए इसको हमने नाम दिया प्रस्तावना। कहा जाता है प्रस्तावना क्या है, तो प्रस्तावना जब किसी अधिनियम का प्रारंभ होता है, जब किसी अधिनियम का प्रारंभ होता है तो उस अधिनियम को निर्मित करने के लिए उसके कुछ आदर्श, कुछ अपेक्षाएं होती हैं। अर्थात वो अधिनियम बताता है कि हम किस आदर्श, किस अपेक्षा अथवा किस उद्देश्य पर आधारित हैं। वही उद्देश्य जिसके लिए ये बनाया गया है वही आपकी उद्देशिका कहलाती। अर्थात प्रस्तावना आप समझ लीजिए कि मान लीजिए एक पुस्तक है, इस पुस्तक को किस उद्देश्य से बनाया गया है, ये उद्देश्य जो पूरे पुस्तक के सार को समझा दे, जो पूरे पुस्तक के दर्शन को बता दे, वो क्या है? प्रस्तावना है। इसलिए क्या कहा जाता है, प्रत्येक अधिनियम का आरंभ एक उद्देशिका से होता है जो कि उसके आकांक्षाओं, आदर्शों इत्यादि को क्या करती है, इत्यादि को दर्शाती है, अर्थात उस पूरे अधिनियम का दर्शन देती है। तो उसी प्रकार से कहा गया प्रस्तावना क्या है, प्रस्तावना संपूर्ण संविधान का दर्शन है। प्रस्तावना संपूर्ण संविधान का दर्शन है, अर्थात सारे संविधान का सार तत्व इसमें समाहित है। क्लियर हुआ है?
अर्थात किसी भी अधिनियम को क्यों बनाया गया है, इसको बनाने का लक्ष्य क्या है, ये कहां से पता चलेगा? तो संविधान की प्रस्तावना से। प्रत्येक अधिनियम का निर्माण जिस उद्देशिका से होता है वो उद्देश्य कहलाता है। अर्थात आप इसे ऐसे कह सकते हैं कि प्रस्तावना संविधान का स्रोत है, प्रस्तावना संविधान का संक्षिप्त स्वरूप है। संविधान का संक्षिप्त स्वरूप ही क्या कहलाता है? प्रस्तावना। दूसरे शब्द में आप कह सकते हैं भारतीय राजव्यवस्था को जानने का मुख्य आधार क्या होता है? प्रस्तावना होता है। अर्थात भारतीय राजव्यवस्था, जिसे आप भारत का संविधान कहते हैं, इसे जानने की आधारशिला क्या है? उद्देशिका अथवा प्रस्तावना है। किसी पुस्तक के प्रारंभ में जो भूमिका होती है, किसी पुस्तक के प्रारंभ में जो भूमिका होती है वो क्या कहलाती है? वो उस पुस्तक की सर्वोच्च स्रोत, सर्वोच्च तत्व, सारे सार कहलाती है। उसी प्रकार से भूमिका संविधान की क्या है? प्रस्तावना है। आपको प्रस्तावना अगर समझ में आ जाए तो पूरा का पूरा संविधान समझ में आ गया। आप केवल व्याख्या करने के लिए आप भाग तीन, भाग दो, भाग एक, भाग चार, भाग पांच को पढ़ते हैं, अर्थात केवल व्याख्या के लिए आप चुनते हैं, अन्यथा पूरा का पूरा प्रस्तावना बता देता है कि भारत के संविधान में आपको पढ़ना क्या है। बात क्लियर हो गई है। जहां पे आप कह सकते हैं कि संविधान की भाषा अस्पष्ट होगी, आप कह सकते हैं कि जहां भी संविधान की भाषा अस्पष्ट होगी वहां आप प्रस्तावना से कार्य चलाएंगे। प्रस्तावना से क्या करेंगे? कार्य करेंगे। इसका मतलब क्या है भैया? भाषा अस्पष्ट है तो प्रस्तावना सहायक है, तो क्या कह दिया जाए? सिंपल भाषा में आप इसको कह सकते हैं, प्रस्तावना संविधान निर्माताओं के आशय को व्यक्त करती है।
प्रस्तावना संविधान निर्माताओं के आशय को व्यक्त करती है, अर्थात संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजी है। संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजी है कौन? प्रस्तावना। क्लियर हुआ? ये क्या कहलाता है? ये आपका टोटल ओवरऑल प्रस्तावना है। अब एक सवाल जो अक्सर पूछा जाता है, क्या प्रस्तावना न्यायालय में प्रवर्तनीय है? प्रवर्तनीय नहीं है? ये दो सवाल बन के आपके सामने खड़े होते हैं। क्या कहा गया? क्या प्रस्तावना न्यायालय में प्रवर्तनीय है अथवा प्रवर्तनीय नहीं है? इसको दूसरे शब्द में आप कह दें, अथवा अप्रवर्तनीय है। तो प्रस्तावना इतना महत्वपूर्ण है कि जब संविधान समझ में ना आए तो निर्वचन करती है, इंटरप्रिटेशन करती है, भाषा को समझाती कि भैया जहाँ आपको संविधान की भाषा समझ में नहीं आ रही वहाँ मैं खड़ा हूँ, मैं हूँ क्योंकि मैं संविधान की आत्मा हूँ और आप मुझी में से कुछ शब्दों को समझ सकते हैं। किसने कहा? प्रस्तावना ने कहा। अब ऐसा प्रस्तावना ये पूछा जा रहा है कि इतना महत्वपूर्ण है तो क्या न्यायालय में प्रवर्तनीय है? तो याद रखिएगा, न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है, अर्थात न्यायालय में वाद योग्य नहीं है। इसके द्वारा आप किसी भी इसके शब्दों को लेकर न्यायालय में वाद लेकर नहीं जा सकते, अर्थात अप्रवर्तनीय। अप्रवर्तनीय मतलब लागू नहीं करा सकते। किसके द्वारा? न्यायालय के द्वारा। न्यायालय के द्वारा आप इसे लागू नहीं करा सकते। तो आप कहेंगे मान लीजिए मैम इसमें कहा जाता है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष बनाना चाहते हैं। अब मुझे समाजवादी के मामले में मैं मान लूँ कि मेरे साथ न्याय नहीं हो रहा है, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय नहीं हो रहा है, तो अगर मुझे न्याय चाहिए तो मैं प्रस्तावना को ना ले जाऊँ तो क्या करूँ? तो कहा गया भैया प्रस्तावना न्यायालय में जाएगा नहीं, ये तो सत्य है, लेकिन इसके उपबंध अन्य भागों में दिए हैं। सामाजिक आर्थिक न्याय चाहिए, सामाजिक न्याय चाहिए, भाग तीन लेकर चले जाइए, मौलिक अधिकार का सहारा। आर्थिक न्याय के लिए भी आप भाग चार के माध्यम से यहाँ पर आ जाइए। कहीं ना कहीं इसके उपबंध ले जा सकते हैं, लेकिन आप ये सोचें कि आप इसको प्रत्यक्ष लेकर प्रस्तावना को न्यायालय में जाएँगे तो याद रखिएगा, ये न्यायालय में वाद योग्य नहीं है, इसलिए लिया नहीं जा सकता। तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा गया किसी भी एग्ज़ाम में। बात समझ में आ गई, ये क्लियर हुआ। अब देखिए, सवाल पूछा जाता है, ऐसी प्रस्तावना को उद्देशिका क्यों कहते हैं? अर्थात प्रस्तावना का स्रोत क्या है? एक सवाल हमेशा पूछा जाता है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना का स्रोत क्या है? और यही समझ जाएँगे आप कि प्रस्तावना को उद्देशिका क्यों कहते हैं। इन दो मुद्दों पर बात कर ली जाए। भारतीय संविधान का स्रोत क्या है? स्रोत का मतलब इसे शक्ति कहाँ से मिलती है? प्रस्तावना को शक्ति कहाँ से मिलती है? प्रस्तावना का स्रोत क्या है? संविधान को शक्ति कहाँ से मिलती है? संविधान का स्रोत क्या है? तो आप बताते हैं कि संविधान का स्रोत अथवा संविधान को शक्ति मिलती है भारत की जनता से। आपने बताया किससे मिलती है? भारत की जनता से। और आप एक तरफ़ बता रहे हैं कि अगर संविधान का स्रोत भारत की जनता है तो प्रस्तावना का स्रोत क्या है? प्रस्तावना का स्रोत है उद्देश्य प्रस्ताव। क्या है? उद्देश्य प्रस्ताव, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया और भारतीय संविधान सभा द्वारा इसे, भारतीय संविधान सभा द्वारा इसे 22 जनवरी 1947 को स्वीकृति प्रदान की गई। संविधान का स्रोत भारत की जनता, अर्थात संविधान को शक्ति कौन प्रदान करता है? भारत की जनता। हम भारत के लोग अपने देश के लिए संविधान बना रहे हैं। तो प्रस्तावना जिस दिन 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे प्रस्तुत किया था संविधान सभा में, उस दिन उद्देश्य प्रस्ताव के रूप में इसे लाए थे, जिसे कि संविधान सभा ने 22 जनवरी 1947 को स्वीकृति प्रदान कर दी। चूँकि उद्देश्य प्रस्ताव से इसका निर्माण हुआ, इसलिए इसको उद्देशिका नाम दिया गया। बात समझ में आ गई? उद्देश्य प्रस्ताव से इसका निर्माण हुआ, इसलिए इसको उद्देशिका नाम दिया गया। किसने दिया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया। और 22 जनवरी को किसने स्वीकृति प्रदान की? भारतीय संविधान सभा ने स्वीकृति प्रदान की। समझ में आ गया यहाँ तक? अब देखिए, ऐसे प्रस्तावना की संरचना पे बात कर ली जाए।
ऐसे प्रस्तावना की संरचना पर बात कर ली जाए। प्रस्तावना का विचार सर्वप्रथम कैसे आया, कहां से लिया गया? लिया भले ही कहीं से गया हो, लिया भले ही कहीं से गया हो किसी संविधान से, लेकिन इसको आरंभ में किसने रखा, हम इस पर भी चर्चा करेंगे। यानी भारतीय संविधान की प्रस्तावना जो है किस देश के संविधान से लिया गया, अर्थात प्रस्तावना का विचार कह दीजिए, प्रस्तावना लिखने का विचार कह दीजिए, ये कहां से लिया गया? यूएसए से, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। क्लियर हुआ? दूसरी बात, ये भारत की संविधान की प्रस्तावना ली गई है संयुक्त राज्य अमेरिका से लिखने के विचार में, किंतु सर्वप्रथम प्लेटो ने अपनी पुस्तक द रिपब्लिक में प्रस्तावना की चर्चा किया है। प्लेटो ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक द रिपब्लिक में प्रस्तावना की चर्चा किया है, भले इन्होंने नाम नहीं दिया, लेकिन इनका मानना था कि कोई ग्रंथ लिखी जा रही है तो उसका अपना उद्देश्य होना चाहिए और इसी को ध्यान में रखकर इन्होंने इसको निर्मित किया है। अब देखिए, इसके अलावा कहा गया कि चलिए ठीक है, आपने विचार ले लिया, कोई बात नहीं, तो आपने लिखा किस भाषा में? कहा गया भैया प्रस्तावना की भाषा क्या है, कहां से लिया गया? तो आप हम कहते हैं प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया। कहां से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया। क्लियर हुआ है यहां तक? आपने विचार बता दिया, सर्वप्रथम कहां से लिया गया बता दिया। अब आपसे पूछा जाए कि प्रस्तावना में न्याय की बात की गई है, प्रस्तावना में न्याय की बात की गई है, कितने प्रकार के? तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है। तो प्रस्तावना में जो न्याय की अवधारणा है वो कहां से लिया गया? न्याय की अवधारणा कहां से लिया गया? तो आप बताते हैं कि ये जो न्याय की अवधारणा है तीन प्रकार की, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। ये तीनों सोवियत संघ से प्रभावित है। कहां से प्रभावित है? सोवियत संघ से प्रभावित है। फिर आपने पूछा कि न्याय की अवधारणा के साथ प्रस्तावना में स्वतंत्रता की अवधारणा भी है।
अर्थात कुल पाँच प्रकार के स्वतंत्रता की बात की गई है। कौन कौन सी? आपने बताया, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। स्वतंत्रता की अवधारणा पाँच प्रकार की है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। कहाँ से लिया? आपने बताया भैया ये फ्रांस के संविधान से लिया गया है। ये सब क्वेश्चन है और अगर ये सब क्वेश्चन आपके तैयार हैं तब मान के चलिए कि आपने वास्तव में पढ़ा है, क्योंकि प्रस्तावना एक ऐसा टॉपिक है, कहीं जाएँगे, किसी भी एग्जाम में एंट्री करेंगे, खड़ा होगा, क्यों? क्योंकि ये प्रवेश द्वार है। इसने कहा मेरे बिना आपको संविधान मिलेगा नहीं, इसलिए पहले मुझसे समझ लीजिए, मुझे जान लीजिए, उसके बाद अपने विचारों को जानने के द्वार खोलिएगा संविधान के स्वरूप में, संविधान के रूप में। समझ में आया ये टोटल क्या था, ये इन्होंने किस प्रकार इसको संरचनित किया है उसकी बात किए है। अब देखिए, अब हम लोग जब कभी टॉपिक को शुरू करेंगे इसके अलावा भी, तो हम लोग अभी बहुत चीजें हैं, एक दिन में प्रस्तावना खत्म हो ही नहीं सकता, एक दिन का हो ही नहीं सकता प्रस्तावना, इतना ही इंपॉर्टेंट है, इसके एक एक शब्द की व्याख्या करनी होती है। तो पूछा गया कि एक सवाल ये बनता है, क्या ऐसी प्रस्तावना आरंभ से संविधान का भाग था अथवा नहीं? ये क्वेश्चन बनना गया कि भैया जिस प्रस्तावना को आप बता रहे हैं कि संविधान का आधारशिला है, जिसको आप कह रहे हैं संविधान की आत्मा है, वो क्या आरंभ से, आरंभ से संविधान की भाग थी अथवा नहीं थी? ऐसे प्रियम्बल को हम क्या मान लें कि आरंभ से संविधान का हिस्सा है? अब इस पर चर्चा करना आवश्यक हो गया है। तो अब समझिए, अभी हम क्या करेंगे, अभी हम एक और टॉपिक पढ़ना है। अभी अभी हमारी बहुत क्लासेज इस पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। संविधान में प्रस्तावना को किसने क्या कहा वो पढ़ना है, प्रस्तावना के शब्दों की व्याख्या करनी है। आज हम लोग क्या बात कर रहे हैं, वास्तव में प्रस्तावना जिसको हम पढ़ रहे हैं है क्या, हमने ये समझ लिया। प्रत्येक अधिनियम एक उद्देश्य को लेकर निर्मित होती है, प्रत्येक उद्देश्य का उस जिस उद्देश्य के लिए बनाई जाती है वही उसकी प्रस्तावना अथवा भूमिका होती है। भारतीय संविधान का दर्शन किसमें समाहित है? प्रस्तावना में। संपूर्ण भारतीय संविधान सार तत्व के रूप में कहाँ दिखता है? प्रस्तावना में। ऐसी प्रस्तावना का विचार संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया। भाषा ऑस्ट्रेलिया से है। स्वतंत्रता की बात की गई तो फ्रांस से, और न्याय के बारे में कहा गया तो सोवियत संघ से। हमने अब तक ये चर्चा की। अब देख लीजिए कि क्या प्रस्तावना आरंभ से संविधान का भाग था अथवा नहीं था। तो याद कर लीजिए, इस पे कुछ वाद हैं जिन वाद को हमें समझना और देखना है। एक पहला वाद आया था ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य। कब आया? 1950 में। ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य 1950 में आता है और इसमें कहा गया कि भैया संविधान में जो आपको प्रस्तावना इतना महत्वपूर्ण दिख रहा है वो आरंभ से संविधान का भाग नहीं था। आरंभ से संविधान का भाग नहीं था, अर्थात ये आरंभ से संविधान में प्रवर्तनीय नहीं है। अप्रवर्तनीय नहीं है, इसका मतलब भाग नहीं है। इसकी बड़ी चर्चा हुई, इस पे ढेर सारे सवाल बने। 1950 के बाद के बाद ये चल रहा है, अभी तक विवाद में चल रहा है, तब तक बेरुबारी यूनियन 1960 का वाद आया। बेरुबारी यूनियन 1960 का वाद आया और इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा यह संविधान का अंग नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ना तो यह संविधान को सर्वोच्च शक्ति प्रदान करती है, ना तो यह संविधान को शक्ति प्रदान करती है। कैसे शक्ति नहीं प्रदान करती? प्रस्तावना लेकर न्यायालय में जा ही नहीं सकते। जब जा नहीं सकते तो हमारे उद्देश्यों की प्राप्ति नहीं हो सकती, तो ये शक्ति नहीं प्रदान करती। और ना ही ये संविधान को शक्ति प्रदान करती और ना ही ये सरकार पर नियंत्रण रखती। भाई प्रस्तावना लेकर जाए कि न्याय दिया गया है, आप दे नहीं रहे, सरकार कह देगी हम नहीं जानते। भाग के आपको संविधान के भाग तीन में जाना होता है सरकार से लड़ने के लिए। तो 1960 के बाद में क्या कहा गया? कहा गया कि ये संविधान का अंग नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ना तो ये संविधान को शक्ति प्रदान करती है, ना ये सरकार को नियंत्रित करती है। तब क्या है? तो कहा गया किंतु जब कभी संविधान की भाषा अस्पष्ट होगी, समझ में नहीं आएगी, उसके निर्वचन को समझ नहीं पाएँगे, संविधान की भाषा जानने में नहीं आएगी, तब तब हम लोग क्या करेंगे? प्रस्तावना का सहारा लेंगे। बहुत ध्यान से समझिएगा। कहा गया ना तो ये संविधान को शक्ति प्रदान करती है, ना सरकार की शक्तियों पर नियंत्रण करती है, किंतु करती क्या है? जब संविधान की भाषा समझ में नहीं आएगी तब हम इससे सहारा लेंगे, सहारा लेंगे, किंतु यह भाग अथवा अंग नहीं है। यही टिप्पणी किसमें दिया गया? बेरुबारी यूनियन 1960 के मामले में। फिर इसके बाद एक केस आया, गोलकनाथ बनाम गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य 1967। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य 1967। डॉक्टर सुभाष कश्यप ने एक बार कहा था, प्रस्तावना पर कौन-कौन से विचारों ने क्या कहा, इसको भी हम पढ़ाएँगे, इसको भी हम पढ़ाएँगे, लेकिन अभी ये समझ लीजिए कि क्या आरंभ से ये प्रस्तावना जो इतना महत्वपूर्ण दिखता है, आरंभ से संविधान का भाग था अथवा नहीं है। बात समझ में आए? अभी हम केवल उस पर चर्चा कर रहे हैं। इसी चर्चा में एक केस आया है, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ। इसमें कहा गया कि ये जो आपको प्रस्तावना दिखता है, इस पर एक बार डॉक्टर सुभाष कश्यप ने कहा था कि भैया संविधान को अगर समझना है, संविधान की बारीकियों को जानना है, तो आपको प्रस्तावना समझना ही होगा। आपको प्रस्तावना समझना ही होगा। क्यों? क्योंकि संविधान अगर शरीर है तो प्रस्तावना उस शरीर में निवास करने वाली आत्मा है। किसने कहा था? डॉक्टर सुभाष कश्यप ने। इस केस में किया क्या गया है? गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य में न्यायाधीश हिदायतुल्ला है, न्यायाधीश हिदायतुल्ला है, और उन्होंने स्पष्ट मना कर दिया है, स्पष्ट मना कर दिया है कि भैया प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है। किंतु 1960 में जो कहा गया कि प्रस्तावना कब सहायक है जब संविधान की भाषा समझ में ना आए, इसलिए डॉक्टर सुभाष कश्यप की बात को दोहराते हुए हिदायतुल्लाह ने कहा, भले ही संविधान अगर शरीर है, प्रस्तावना उसकी आत्मा है, इतनी इंपॉर्टेंस है इसकी, फिर भी ये इसका अंग या भाग नहीं है। किसमें कहा गया? गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य में। अब देखिए, फिर देश में, पूरे देश में बवाल, पूरे देश में लोगों ने कहा कि जिस प्रकार ये निर्णय आ रहा है कि भैया भाषा समझ में ना आए तब चलता है संविधान देखने, जब कभी हमें कोई शब्द समझ में ना जाए तो इंटरप्रिटेशन के लिए संविधान को देखें। यानी हम क्या कह रहे हैं, पूरे देश ने कहा जब जब हमें संविधान समझ में ना आए तो हम भाग कर जाएँगे कहा, प्रस्तावना देखने। तो जब हम प्रस्तावना देखेंगे तो हम क्यों ना मान ले कि ये अंग है कि नहीं है। आप बता भी रहे हैं कि जब भाषा समझ में ना आए तो प्रस्तावना की ओर भागिए। मैं कह दूं ये एक फैन है, आप गर्मी में इसे यूज कर सकते हैं, लेकिन इसका चॉप स्विच ऑन करेंगे तब ये चलेगा। तो क्या करना है, स्विच ऑन करना है इसको चलाने के लिए, लेकिन स्विच फैन का भाग नहीं है। अब आपको समझ में आ रहा होगा, स्विच फैन का भाग नहीं है। आपने कहा कि अगर हम उसको खराब कर दें, अगर हम उसमें कुछ टूट जाए तो क्या ये चलेगा? नहीं चलेगा। फिर भी आप क्यों कह रहे? तो कहा गया वो ठीक है कि ये शरीर है, वो आत्मा रूपी स्वरूप है, और उसको जब तक आप ऑन नहीं करेंगे ये नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी भाग नहीं है। विवादित स्वरूप बनता चला गया पूरे भारत में। और फिर एक महत्वपूर्ण केस आया जिसका सबको इंतजार था, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, 1973 का मामला था। यहां पर न्यायमूर्ति सिकरी है। कौन है न्यायमूर्ति सिकरी? इन्होंने पूर्व के सारे निर्णय पलट दिए, पूर्व के दिए गए अपने सारे निर्णय माननीय उच्चतम न्यायालय ने पलटते हुए केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 में कहा, कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अथवा महत्वपूर्ण अंग है। प्रस्तावना संविधान का अभिन्न एवं महत्वपूर्ण अंग है, अर्थात यह पहला निर्णय दिया। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य दो निर्णय पारित हुआ है। एक ही केस में, एक ही केस में दो निर्णय पारित हुआ, लेकिन इस दो निर्णय ने अब तक में कहा जाए, अब तक की सबसे बड़ी बेंच भारत की, उस भारत की सबसे बड़ी बेंच ने जब उच्चतम न्यायालय को निर्णय देने पर मजबूर कर दिया तो एक ही निर्णय ने पूरे संविधान में बड़े ही सकारात्मक संशोधन ला दिए। पहली बार मान लिया गया संविधान का अभिन्न अथवा महत्वपूर्ण अंग प्रस्तावना है। दूसरा फिर कहा गया कि अगर मान लीजिए अंग है और आज यहीं पे क्लियर नहीं किया जाए, अगर महत्वपूर्ण अंग है और यहीं पे क्लियर ना किया जाए तो आने वाले समय में संविधान निर्माता अथवा संविधान सभा में बैठे लोग, अंतरिम संसद या संसद में बैठे लोग अगर सवाल करेंगे कि जब भाग है, अंग है, तो क्या इसमें संशोधन किया जा सकता है, यह सवाल पुनः आएगा, तो क्या इसके लिए पुनः बेंच बैठाई जाए, इसलिए क्या किया जाए, इसी में इस निर्णय को क्लियर कर दिया जाए। कहा गया जब संविधान का अभिन्न अंग है तो संविधान के अन्य उपबंधों में, अन्य जितने भाग हैं, जितने अनुच्छेद हैं, अन्य उपबंधों में अगर परिवर्तन अथवा संशोधन किया जा सकता है तो प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है। अगर संविधान के अन्य उपबंधों में संशोधन किया जा सकता है और इसका भाग है तो प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है। अर्थात केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य पे अगर क्वेश्चन बने कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है, अंग है, क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है, अंग है, किस वाद में कहा गया, तो आप केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य चुनेंगे। क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। किस वाद के द्वारा किया जा सकता है? फिर आप केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का ऑप्शन चुनेंगे। फिर कहा गया कि प्रस्तावना में संशोधन तो किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है, किंतु शर्त भी रख दी गई, इसी केस में रखी गई है, इसी केस में रखी गई है, किंतु मूलभूत ढांचा, आधारभूत ढांचा अथवा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी को बिना छुए। मूलभूत ढांचा, आधारभूत ढांचा अथवा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी को बिना टच किए, यानी आप संशोधन करेंगे लेकिन संशोधन कैसा हो जो इसके मूलभूत ढांचा, आधारभूत ढांचा अथवा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी को ना टच करे, अर्थात इसको बिना छुए संशोधन होगा, लेकिन कैसा संशोधन होगा? जो परिवर्तन सकारात्मकता को बढ़ाता हो, जो परिवर्तन सकारात्मकता को बढ़ाता हो, जो उच्चता अथवा गुणवत्ता को बढ़ाता हो, ऐसा संशोधन आप करेंगे, लेकिन आप कभी भी बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी को नहीं चुनेंगे। इसका मतलब केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में तीन बातें आई। एक तो प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अंग है। केशवानंद भारती की दूसरी बात, प्रस्तावना में भी अन्य संविधान के उपबंधों की भांति संशोधन किया जा सकता है। तीसरी बात, मूलभूत ढांचे का सिद्धांत भी केशवानंद भारती की देन है। मूलभूत ढांचे को ही आधारभूत ढांचा कहा जाता है, इसी को इंग्लिश में बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी कहा जाता है। ये अवधारणा है। अब ये क्या है, आपका सवाल बनता है, तो याद रखिएगा ये सारे सवाल बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी क्या है, कैसे सकारात्मक गुणवत्ता को लिए है, इस पे कुछ केसेस हैं। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ, राजनारायण वर्सेज इंदिरा गांधी, इस प्रकार के बड़े केसेज हम लोग इसको पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। किसमें पढ़ेंगे? नेक्स्ट लेक्चर में। अभी विचारों को जानना है, किसने क्या कहा, फिर इसके आगे वास्तव में बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी है क्या, इसको भी समझना है। और जितने शब्द हैं, हम भारत के लोग भारत को कैसा देखना चाह रहे हैं, किस प्रकार उसमें परिवर्तन चाह रहे हैं, हम इसमें भी कुछ परिवर्तन देखेंगे। तो यानी ये सारे लेक्चर हम लोग देखेंगे कब, अब अगले लेक्चर में। तो याद रखिएगा ये जो बहुत महत्वपूर्ण G.S. का पोर्शन टॉपिक हम लोग लेकर चल रहे हैं, सारे सब्जेक्ट बेसिक से लेकर जितने इसकी व्याख्या अच्छी हो सकती है वहाँ तक। ये सीरीज़ जो हमने आरंभ किया है, ये केवल आपके सफलता को आसान बनाने के लिए और आपकी सफलता और पढ़ने के उत्साह को दुगना करने के लिए। तो फिर से मिलेंगे। आशा है कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। अगर समझ में आ रही है तो इसी प्रकार अपने लाइक शेयर बनाते रहें और हम लोगों को भी इसके माध्यम से सूचित करते रहें कि नहीं, आप लोगों को ये चीज़ें अच्छी लग रही हैं। Thank you all, thank you so much.